हेलो स्टुडेंट माईसल्फ सैल इश्क माम हो रहे हैं और आज हम लोग अपने वीके जैस्वादल के क्वेस्टन आंसर के सीरीज को फर्दर कंटीन्यू करते हैं आज हम करेंगे आपका केमिकल बॉंडिंग के लेवल वन का क्वेस्टन नाइटी टू क्वेस्टन नाइटी तो NF3 की स्टुक्चर कैसे बनाएंगे देखिए यह इस तरह से तीन फ्लोरीन और इसके पास क्या जाएगा एक लोन पेर BF3 की स्टुक्चर कुछ इस तरह से आजाएगी यह मॉलक्यूल किसको जाएगा BF3 तो आप देख सकते हूं इसकी शेप पिरामिडल है यह तो ट्राइगोनल प्लेनर है तो यह तो आप्शन नहीं हो सकता सेकेंड ओप्शन पर चलते हैं BF4- और NH4+, तो BF4- कैसा होगा एक टेट्राहेडरल शेप होगा इस तरह से ठीक है BF4- एक टेट्राहेडरल शेप होगा इस तरह से एक यह कॉडिनेट बॉंड कर रहागा तो यह टेट्राहेडरल शेप पनेगा NH4+, हम सभी लोग जानते कैसा बनता है, टेट्राहेडरल बनता है, यानि इन दोनों की शेप्स तो सिमिलर है, यानि यह दोनों मॉलेक्यूल कैसा होने चाहिए, आइसो स्ट्रक्चरल होने चाहिए, इसो जैसे option कैसी आना चाहिए, option B आना चाहिए, बाकी option को भी देख लेते और 3Cl इस तरह से लगे होंगे, ठीक है, तो यह तो T-shape का molecule, यहाँ पे फिर से सहीम नहीं हो सकता, और NH3 और NO3, आप देखो NO3 में क्या जाएगी, हबडाजेशन SP2 आजाएगी, NS3 में SP3 आजाएगी, तो फिर से शेप्सेम नहीं आ पाएगी, इस वज़े से क्या answer आजाए तो 0.56 g of kvh का मतलब क्या है, अगर आपको पता है kvh का mass कितना होता है, 56 g, तो अगर मैं बोलो कि moles कितने होगे, तो moles का formula क्या हता है, given it upon molecular वे डिवाइड करेंगे, तो कितना आ जाएगा, 0.01 mol, यानि 0.01 mol base लगता है, इसके 0.01 acid को neutralize करने के लिए, यानि इसके 1 mol को neutralize कर अगर 0.01 mol लगता है, 0.01 mol of kvh लगता है, 0.01 h3pox को neutralize करने के लिए, तो इसके 1 mol लगेगा, इसके 1 mol को neutralize करने के लिए, यानि अगर आप 1 mol इसके 1 mol OH ion produce होते है, तो इससे कितने h plus निकलने चाहिए, केवल 1 mol h plus निकलने चाहिए, यानि इसके अंदर acidic hydrogen कितने होगे, only and only one acidic hydrogen होगे, और हमको पता है कि जो h3po2 होता है, उसके अंदर क्या होता है, एक ही acidic hydrogen होता है, कैसे structure बनते है, p double bond OH, h, h, और इस तरह से OH, तो इह होता है, तो यानि इसमें केवल ये जो o से attached h होता है, यह acidic होता है, तो यानि इसके अंदर acidic hydrogen कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, तो 94, अब बोलता है कि phosphorus pentachloride, जो pcl5 होता है, वो किस solid state में किस तरह से exist करता है, तो यह पता ही है, कि जो यह theoretical question है, pcl4 plus, और plus pcl6 minus, इस format में यह exist करता है, तो यह theoretical question है, आपको यह पता होना चाहिए, see हो जाएगा, next question 95, क्या बोलता है, the number of sigma and pi bond in tetrasinoethylene, तो tetrasinoethylene कैसे बनाएं यह structure हो जाएगा, tetrasinoethylene का, ठीक है, अब इसमें total pi bond count करिए, triple bond में 1 sigma 2 pi, तो यहाँ पे 2 pi bond आ जाएंगे, यहाँ पे भी 2 pi bond आ जाएंगे, यहाँ पे एक pi bond, यहाँ पे फिर से 2 और यहाँ पे फिर से 2, तो total pi bond मताहिए कितने आ गए, total pi bond आ गए, 2, 4, 6, 8, 9, ठीक है, total sigma bond, यहाँ से 1, फिर यहाँ से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, यानि 9 sigma 1 भी आ जाएंगे, तो pi bond भी 9, sigma 1 भी 9, तो इन दोनों का ratio कितना हो जाएगा, 1, यानि 1 ratio 1, ऐसा कोई option, option B हो जाएगा, ठीक है, आए, 96 करते है, question 96 में क्या बोल रख़ा है हमसे, question 96 में बोल रख़ा है, कि bond present in N2O5, 9, Trojan Penta Oxide R, कौन से bond present है यहाँ पर, तो आप बताइए, N2O5 की structure आप कैसे बनाते है, N2O5 की structure हम कुछ इस तरह से बनाते है, यह हो जाती है, ठीक है, इसमें यह coordinate bond होते है, तो यह हो जाती है, N2O5 की structure, तो इसमें आप देख सकते है, normal covalent bond present है, और coordinate bond भी यहाँ पर present है, ठ question 96, question 97, question 97, असान question है, कैसे करना इसमें, बोलता है कि the pair of species with similar shape, किसकी shape similar है, तो पहला ही option देखके आप को सबनाते है, PCL3, अगर आप PCL3 की structure बनाएंगे, तो PCL3 और इसके उपर एक loan, तो pyramidal shape बनेंगी, और NH3 तो सबको पता है, NH3 की shape कैसी होती है, pyramidal होती है, यानि यही दो जो molecule है, इन दोनों की similar shape है, बाकी किसी और में, ऐसा नहीं होगा, इस होज़े से क्या जाएगा option है, इसका correct हो जाएगा, CF4 की tetra idol आएगी, SF4 की, यह कैसी आजाएगी, C-shaws shape आजाएगी, ठीके, इसमें आजाएगी, इसकी linear shape आजाएगी, इसकी bend shape आजाएगी, इस तरह से correct, आपको बताना है, Lene के लिए, C3H4 के लिए, तो C3H4 का क्या हो जाएगा, CH2, C double bond, CH2, तो देखे, अगर आप यह central वाले carbon की hybridization निकालेंगे, तो SP आजाएगी, और इस side वाले carbon की hybridization निकालेंगे, तो SP2 आजाएगी, यानि इसकी भी क्या है, SP2 है, ठीक है, यानि the central carbon atom is SP hybridized, सही बात है, the terminal carbon atom is SP2 hybridized, ये भी सही बात है, क्या बोला है, the plane containing the CH2 group are mutually perpendicular, to permit the formation of two separate by bond, ये भी बात सही है, इस option को समनने के लिए, मैंने आपके, stereo isomerism के हमने एक series बनाई है, वहाँ पे हमने आपको एक वीडियो बना रख है, stereo isomerism, हमारा जो वीडियो है, उसके हम बता दे वीडियो के description में link दे दूँगा, आप उस वीडियो को एक बार जाके देखें, तो ये जो third option है, ये आपको समझ में आ जाएगा, ये वाला जो option है, ये आपको organic chemistry में, stereo chemistry में बहुत जाधा help करेगा, तो एक बार आप इस वीडियो को देखें, इस वीडियो हमने model के through, बहु h2s and o6, h2s and o6 में कितने आपके ss bond है, तो मैं ये आप से ये कहता हूँ, इस question को simply करने के लिए, मालीजे आप n की value 2 रख लेजे, एक value putting से कर लेजे, मालीजे आपके पास रहता है h2s to o6, तो कैसे structure बनाते, h2s to o6 होता है, तो हम कुछ इस तरह से structure इस की बनाते, ss ये o h h, यहाँ पर o h, तो यह इसकी structure रहती, h2s to o, से इसकी structure रहती, यानि जब आप n की value 2 रख रहे हैं, तो ss bond कितना आ रहा है, 1 आ रहा है, यानि ss bond कितना रहा है, 1 आ रहा है, यानि answer कितना रहा है, n-1 answer होना चाहिए, ऐसा कुछ दिया हुआ, यह हो जाएगा, तो value putting से कर ल जाते है, ठीक है, तो यह बन जाता है, h2s4o6 का, तो यानि आप देख सकते हैं, इसमें कितने ss bond आ जाएंगे, total 3, तो हमेसा n-1 आपके bond बनेंगे, ठीक है, अब next question क्या है, how many ss bond, next question करते है, question 100, question 100 में क्या बुला है, कि number of ss, sos, sigma and pi bond present देंगे, trimer of sulfur trioxide, देखे, so3 normal होत करता है, so3 whole trice, यानि इसके 3 molecule combine करते हैं, इसमें क्या बोलते हैं, trimer, तो इसको formula क्या बन जाएगा, s3 o9 बन जाएगा formula, तो s3 o9 की structure देखे, आप किस तर से बनेंगे, sos, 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 इस टाइप से हो जाएगा, और हर sulfur से क्या करिए, double bond oxygen, दो-दो सबसे निकाल देजे, तो य भी आपको structure में 2 ss combined दिख रहे हैं, नहीं, तो ss bond कितने हो जाएगे, 0, sos bond, तो देखे, 1 sos bond 1, फिर ये 2 और ये 3, तो कितने sos bond आजाएगे, 3 bond आजाएगे, ठीक है, उसके बाद क्या बोलता है, number of sigma bond, तो पहले pi bond काउंट कर लिजे, pi bond बताइए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 pi bond आन तो इस तरह से क्या answer आजाएगा, option B, main app को ये structure पता होना चाहिए, structure पता हो जाएगा, तो automatic आप answer सभी question के कल लेंगे, अब इसी तरह से question 101, question 101 में क्या बोला है, कि the number of identical CRO bond in CR207, तो CR207 की structure कुछ इस तरह से होती है, देखे, CR207 की structure कुछ इस टाइप से होती है, ठीक है, त इस ध्यान से देखें, ये वाले जो bond Has, CR double bond O वाले ये सभी के सभी के सभी 병da कैसे है, ये सभी के सभी बॉन क्या है, identical है, कि इसमें कितने CRO bond identical जैसे यह जो CR double bond हो है वैसे ही यह सभी सभी bond है तो यह इसमें यह वाले और यह वाले इतने bonds क्या है आपस में identical है इसो जैसे कितने identical bond आ जाएंगे इसमें 6 identical bonds आपको देखने को मिल जाएंगे ठीक है अब question 102 question 102 क्या बोलता है the nodal plane of pi bond in ethene is अब ethene में noodle plane आपको बताना है इसमें तो अगर आप ethene का molecule बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे carbon single bond carbon इस तरह से H, H, H और H ठीक है अब जो pi bond होगा देखिए pi bond कैसे present होगा एक pi bond उपर इस तरह से इस तरह से होगा और एक नीचे होगा समझ में आ रहा है इस plane के perpendicular direction में इस तरह से ह होगा इस तरह से एक pi bond होगा और एक नीचे से तो इस तरह से यह आपको हम इसको copy में show करते है ठीक है तो यह actual representation होता है एक double bond का तो यह जो आप overlapping दिखाते है यह pi bond की एक क्या होगा plane के इस तरह से ऊपर और एक plane में नीचे जा रहा होगा तो अब बताईए इसमें कहां पे इसका molecular plane इसका सही answer हो जाएगा अब question 103 question 103 में हमसे क्या बोला है iso electronic और iso structural इसमें से कौन-कौन सी species है आपके लिए क्या question है iso electronic और iso structural हमने अपने previous वीडियो में आपको इन सभी की structures बना के दिखाई हुई है मैं सीधा correct option को solve करता हूँ इसका correct option है NO3- और CO3- NO3 के अगर इस तरह से आ जाएगे ठीक है यह हो जाएगा NO3- तो इसमें आप देख रहे है hybridization nitrogen के sp2 है sp2 hybridization है और shape क्या है trigonal planar इसी तरह से co3- की बनाएगे तो co3- कुछ इस तरह से बना देंगे फिर से hybridization sp2 आ जाएगा trigonal planar लेकिन में पर co3 की बनाएगे तो co3 की बनाएगे और so3 की बनाएगे जैसे clo3 बनाके देखिया तो clo3 कुछ इस तरह से आ जाएगा इस तरह से मेरे को बनाना चाहिए यह गलत है यहाँ पर मैं बना दे रहा हूं double bond O double bond O और 1234567 ठीक है इस टाइप से क्या आजाएगा आपका clo3 की structure आ जाएगी तो यहाँ पर अगर आप इसकी hybridization देखेंगे तो कितनी आ जाएगी sp3 hybridization आ जाएगी ठीक है यहाँ पर देखिये कितने sigma bond आ जाएगे 3 single bond और एग लोन पर तो sp3 इनसे तो इसकी shape similar नहीं होगे और SO3 बनाएगे तो SO3 तो कुछ इस तरह से आ जाएगा SO3 ठीक है तो इस तरह से structure आ जाएगा इसकी shape तो सेम है SO3 जो है वो iso structural तो है NO3 और CO3 2-5 लेकिन iso electronic नहीं है हमको क्या चूज करना iso electronic और iso structural तो इस वज़ नहीं हो सकता है ठीक है तो इससे क्या answer आ जाएगा option यह आ जाएगा last question करते है last question में क्या बोला हमसे कि in the electronic structure of H2SO4 total number of unshade paid electron H2SO4 का एक बार आप structure यहां पर draw करिए कैसे structure draw करेंगे HOS double bond O फिर यहां पर double bond O फिर यहां पर O और H2 loan pair count करिए यहां पर दो दो loan pair है इसके पास ठीक है और ऊपर वाले oxygen के पास भी इस तरह से दो दो loan pair आपके present है तो कितने loan pair electron होगे 12345678 9 10 11 12 13 14 15 16 16 आपके answer हो जाएगा ठीक है तो यह थे कुछ प्रेशन हमारे WKJS वाल के अगर आपको किसी और question का video solution चाहिए तो comment mention करें उसका video solution आपका point करा दिये जाएगा so that's all for today and thank you for watching